तो हेलो बच्चों, नवाबा यूट्यूब चैनल के Board Aabha सेक्शन में आप सभी का स्वागत है। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करने वाला हूं कि कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं के जो बच्चे एग्ज़ाम दी के टेंथ और ट्वेल्थ का एग्ज़ाम अगर हुआ था, मैट्रिक और इंटर का जो कैंसिल हुआ था उसी के आधार पर दिया जाना था। तो उस पर मैंने दो वीडियोज़ लाए हैं। अगर दो वीडियोज़ आप नहीं देखें तो पहले उसको देख लें, आई बटन में मिलेगा। ठीक है, उसके बाद अगर नहीं देखें तो ये वाला वीडियो देख के भी उनको देख सकते हैं। तो ये वीडियो पूरा देख लेना, तो कौन पास है कौन फेल है पूरा डिटेल्स आज आपको पता चल जाएगा, है ना। तो इस वीडियो को भी अगर आप देख लेते हैं पूरा तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि मैं पास हूँ या फेल हूँ। उसके बाद वो दोनों वीडियो आप बाद में देख लेना। तो चलिए हम इस विषय पर बात करेंगे कि कौन कौन से बच्चे पास होंगे, कौन कौन से फेल होंगे। तो नौवीं और ग्यारहवीं में अगर एक विषय में भी फेल रहते तो पाँच अंक तक का ग्रेस मिलेगा, यह भी अपडेट आ रही है। तो चलिए मैं इस पर रिसर्च करके मैंने अपना बना दिया है जो मुझे बनाना था आर्टिकल। देखिए मैंने आपके लिए बना दिया है, यहाँ से अपने पेज पर रिसर्च करके लिख दिया हूँ ताकि आसानी से समझा सकूँ। तो ये देखिए, ये मैंने पुरानी वीडियो में बताया था, ज़्यादा लंबा इधर उधर खींचने की कोशिश नहीं करूँगा, सीधे टू the point बात करूँगा ताकि सभी बच्चों को समझ में आए, ज़्यादा लंबा टाइम खींचा नहीं। और एक बात मैं बता दूं कि जो बच्चे अगर फेल भी हो जाएंगे तो मैं उसका सॉल्यूशन भी बताऊंगा कि कैसे आप पास कर सकते हो, यही साल आप आगे निकल सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं अब आपको एक ऐसे ऐप के बारे में बताऊंगा जो आपके स्टडी में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। चाहे कोई भी क्वेश्चन हो, डाउट हो या फिर कोई कंसेप्ट आपको समझ में ना आ रहा हो, बोर्ड्स हो या जेई नीट, पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो तो उसका सॉल्यूशन है फिलो ऐप। अपने डाउट्स को किसी भी टाइम क्लियर कर सकते हैं तीन ईजी स्टेप्स में। सबसे पहले ऐप स्टोर या प्ले स्टोर में जाकर इसे डाउनलोड करें। अपने फ़ोन नंबर को फिर इजीली साइन अप कर लें। अपने क्वेश्चन का पिक्चर लें या फिर उसे टाइप करके सबमिट कर दें और फिर फिलो ऐप आपको जोड़ देगा 60 सेकंड में इंडिया के टॉप एक्सपर्ट से लाइव कॉल पे।
आपके क्वेश्चन में आप कहना चाहते हैं कि बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट। इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवन है 220। तो ये आपको सिंपल रिलेशन हो गया यहाँ पर। अब अगर कोई आपको और डाउट है तो आप बताइए।
No sir, thank
Thank you.
इस ऐप का डाउनलोड लिंक वीडियो के नीचे दिया गया है, तो जाके डाउनलोड करो। और मेरा रेफरल कोड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिससे 10% ऑफ में आपको मिल जाएगा फिलो ऐप। तो देखिए ग्रेड सी में जो बच्चे साढ़े सोलह से बाईस, साढ़े बाईस के बीच में जिसका अंक, मतलब सोलह से बाईस समझ सकते हैं कि सोलह से बाईस के बीच जिसका अंक है वो ग्रेड सी में है, है ना। तो यहाँ पे मैं वो बोल रहा हूँ नौवीं और ग्यारहवीं का रिजल्ट पर। देखिए चालीस नंबर का आपका थ्योरी हुआ था, दस नंबर का इंटरनल, जो पिछले वीडियो में मैंने बताया भी था थोड़ा बहुत। तो चालीस का तैंतीस परसेंट मतलब जिसका तेरह नंबर पास है थ्योरी में, थ्योरी में तेरह परसेंट होना चाहिए, ठीक है। तो प्रैक्टिकल अगर जब जोड़ देते हैं तो प्रैक्टिकल जोड़ के आपका तेईस नंबर होता है। अगर आपका तेईस नंबर है, समझे बच्चे, बीस नंबर छोड़िए अभी आप, तेईस नंबर अगर सब सब्जेक्ट में है, आप ध्यान से मेरी बात समझिए, सब सब्जेक्ट में तेईस, तेईस या तेईस से ऊपर होना चाहिए, तेईस या तेईस से ऊपर सभी सब्जेक्ट में है, तो आप डायरेक्ट पास हो, आपको कोई झंझट नहीं है। मैं बता दे रहा हूँ, सब सब्जेक्ट में तेईस से प्लस रहना चाहिए।
लेकिन जो बच्चे का बाईस नंबर भी है, है ना, और इंटरनल में उसका अगर मिल चुका है कितना, इंटरनल में अगर उसको मिल चुका है कितना, इंटरनल में अगर उसको नौ अंक मिला है तो नौ अंक घट जाएगा तो कितना होगा, तेरह नंबर उसका थ्योरी में फिर भी हो जाएगा, तो पास हो जाएगा। मतलब थ्योरी में मिनिमम कितना होना चाहिए, तेरह। याद रखिएगा ये दो चीज़ याद रखिएगा कि थ्योरी में तेरह होना चाहिए और कुल मिला के तेईस हो जाना चाहिए बस, है ना। तो थ्योरी में अगर तेरह है और अगर आप बीस नंबर भी आ रहा है तो इसका मतलब सात नंबर इंटरनल मिला फिर भी पास हो जाओगे। तो ये सिर्फ आपको कोई मतलब नहीं है, सिर्फ एक चीज़ ध्यान रखना है कि तेरह नंबर आपका थ्योरी में होना चाहिए, है ना, इतना तो होना ही चाहिए, अगर इतना है तभी आप पास होगे, है ना। तो ये प्रैक्टिकल मैंने जोड़ दिया था कि अगर प्रैक्टिकल जोड़ के अधिकतम अंक अगर तेईस है तब भी आप पास हो, ठीक है। और अगर सात नंबर अगर आपको मतलब कि मिला होगा इंटरनल में फिर भी आप पास हो, क्योंकि बीस नंबर हो ही जा रहा है, क्योंकि थ्योरी में आपको तेरह ही नंबर मिला, लेकिन आपको तो ये इंटरनल का मार्क्स बहुत कोई को पता नहीं है, ठीक है। तो तेरह नंबर आप अगर आपको इंटरनल का मार्क्स पता है तो आपको पूछ लीजिए कॉलेज में कि आप कितना प्रैक्टिकल का मार्क्स है, तो उससे आप घटा लीजिए, घटा के अगर तेरह आ जाता है सब सब्जेक्ट में तो आप समझ लीजिए पास हैं, ठीक है। तो यही बात मैंने यहाँ पे बताई थी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैंने एक, एक अपडेट आया है कि यहाँ से देखिए यहीं पे मैंने दो डबल स्टार मार के ये चीज़ समझाने की कोशिश की कि मतलब थ्योरी में वो पास करेंगे जिनका थ्योरी में चालीस का तैंतीस परसेंट मतलब तेरह अंक हो, जिसका थ्योरी में चालीस का तैंतीस परसेंट मतलब कि तेरह अंक हो, वो थ्योरी में पास कर जाएंगे। और एक विषय में अगर आपका आठ से ज़्यादा नंबर है, अब देखिए ये वाला जो अपडेट आया है, देखिए थ्योरी पेपर में भी तैंतीस परसेंट होना चाहिए, मैंने नोट में कह दिया है, और वो अभी यही बात यहाँ पे आर्टिकल में भी बताई गई है कि एक विषय में अगर आपका, यहाँ से देखिए कि एक विषय में आपको पास किया जाएगा, सभी विषय में नहीं। यहाँ पे अभी सारी सारी चीज़ समझ में आ जाएगा कि एक विषय में अगर आपको पाँच अंक घट रहा है तो आप पास कर दिए जाओगे, देख लीजिए, है ना, एक विषय में फेल रहने पर पाँच नंबर का ग्रेस अंक मिलेगा। तो यही चीज़ यहाँ पे मैंने लिख दिया है कि अगर एक विषय में आपका आठ या आठ से अधिक अंक है तो भी पास कर जाओगे। सभी विषय में तेरह प्लस होना चाहिए थ्योरी में, और एक पेपर में अगर आठ नंबर भी है एक पेपर में तो आप पास हो जाओगे, ठीक है। तो बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है, जो जो बच्चे एक पेपर में मतलब कि फेल थे, जिसका कुल मिला के मैं बता दूं तेईस में आप पाँच घटा लो, तेईस में पाँच घटाओगे मतलब अठारह, जिनका सभी एक कोई सब्जेक्ट में सत्रह या अठारह होगा, सत्रह अठारह या सोलह भी मान के चलिए तो वो पास हो सकते हैं। अठारह ज़्यादा सेफ है, अठारह और सत्रह, सोलह थोड़ा अनसेफ है, तो सत्रह और अठारह अगर आपका है, सत्रह अठारह तो आप पास हो। अगर एक सब्जेक्ट में होना चाहिए, बाकी सब में तेईस प्लस हो जाएगा तो आप पूरी तरह से सेफ हो। अब बात तो आपको क्लियर समझ में आ गई। तो एक सब्जेक्ट में ये बहुत बड़ी खुशखबरी देने की कोशिश की है झारखंड सरकार ने, तो JAC काउंसिल ने, JAC काउंसिल ने ये निर्णय लिया है। तो आठ से ज़्यादा कि एक सब्जेक्ट में तो पास है, अगर दो विषयों में तेरह से कम है तब सर आप लोग पूछेगा तो आप फेल है, पक्का फेल है, एक सब्जेक्ट में सिर्फ आपको मिल रहा है, ठीक है, मौका। और एक विषय में आपको अगर उस हिसाब से देखा जाए तो तेईस अंक होने चाहिए, है ना। तो तेईस में पाँच घंटा, वहाँ पे मैंने तेईस बताया था ना कि तेईस अगर आपको दोनों जोड़ के, मतलब थ्योरी और इंटरनल जोड़ के मैं बता रहा हूँ, पचास नंबर में देखना है, ये चालीस नंबर में देखने का बात कर रहा हूँ, चालीस में तेरह, पचास में तेईस, पचास में अगर आपका तेईस है तो आप पास हैं, पचास में आपका अगर तेईस है तो आप पास हैं, ठीक है। तो पचास में अगर आपका तेईस है, इसका मतलब आपका अंक कम से कम पाँच नंबर कम भी रहा एक सब्जेक्ट में, मतलब अठारह भी है जोड़ के, तो आप पास हो। ये मैंने आपको क्लियर कट यहाँ समझा दिया है। अब देखिए अधिकतम ग्रेस अंक कितना है यहाँ पे देख लीजिए।
यहाँ पे विथ प्रैक्टिकल का मैं बात करूँ कि विथ प्रैक्टिकल आपको अठारह नंबर होना चाहिए। मैंने बता दिया जो प्रैक्टिकल वाला सब्जेक्ट है, और जो बिना प्रैक्टिकल वाला सब्जेक्ट है बच्चों उसमें इक्कीस अंक होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि उसमें फुल मार्क्स छब्बीस होगा, पास मार्क, पास मार्क आपका छब्बीस ना होगा, अस्सी का निकालिएगा तो तैंतीस परसेंट छब्बीस होगा, तो मतलब कि आपको वहाँ पे तेईस है तो तेईस में पाँच घटा लीजिए, मतलब सोलह, सोलह अंक इसमें होना ज़रूरी है। किसमें, जिसमें आपका प्रैक्टिकल नहीं है, और जिसमें प्रैक्टिकल है उसमें अठारह में पाँच घटा लीजिए, मतलब तेरह अंक होना ज़रूरी है पास मार्क के लिए, ठीक है। अगर एक विषय में अगर इतना से पाँच नंबर कम है, मतलब इतना अंक है, इतना अंक अगर एक सब्जेक्ट में तो पास है, मतलब तेरह या सोलह, बाकी सब्जेक्ट में जोड़ के आपका अठारह और इक्कीस से ज़्यादा आना चाहिए। प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट, बिना प्रैक्टिकल वाले सब्जेक्ट में इक्कीस से प्लस होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप याद रखिएगा, समझाने के लिए मैं थोड़ा सा समझा दिया था। अगर यहाँ से समझ में नहीं आ रही तो आप ये याद रखिएगा सिर्फ कि तेईस से अगर प्लस है सब सब्जेक्ट में तो आप सेफ हैं, और अगर तेईस से एक सब्जेक्ट में पाँच कम मतलब कि अठारह नंबर है तो आप पास हैं, अगर दो सब्जेक्ट में अठारह से कम है आपका तो थोड़े से अनसेफ है। तो यहीं पे मैंने इसको समझा दिया है, तो आपको क्लियर कट आपको समझ में अब आ गया होगा। अब चलिए जो आर्टिकल है वो पढ़ के मैं आपको समझा देता हूँ कि और क्या क्या फर्स्ट डिवीजन सेकंड डिवीजन की बात की गई है। पूरा वीडियो ध्यान से सुनिएगा कि मैट्रिक इंटर परीक्षा के रिजल्ट का फॉर्मूला तैयार हो गया फाइनली कि नौवीं व ग्यारहवीं में एक विषय में फेल रहने पर पाँच अंक का ग्रेस अंक मिलेगा। और ये बात मैंने बहुत सारे बच्चों को बताया था कि जो जो बच्चे दो सौ पंचानवे से प्लस लाएंगे उनको फर्स्ट डिवीजन मिलेगा। एक दो लड़कियाँ मुझसे पूछी थी तो मैंने उनको बता भी दिया था कि ग्रेस पॉइंट मिलता है पाँच छः नंबर। तो देखिए JAC काउंसिल ने मैट्रिक इंटरमीडिएट दो हज़ार इक्कीस का रिजल्ट तैयार करने का फॉर्मूला तैयार कर लिया है। इसे लागू करने के लिए तैयारी की जा रही है। JAC द्वारा रिजल्ट को लेकर तैयार किए गए प्रावधान के अनुरूप इस वर्ष मैट्रिक एवं इंटर की परीक्षार्थियों को किसी विषय में, सुन लीजिए, सौ में अस्सी तक है ना, सौ में अस्सी तक का अंक किससे मिल रहा है, कक्षा नाइन और ग्यारहवीं से। आपको पता है बीस अंक आपको इंटरनल अलग से दिए जा रहे हैं और दस अंक, छोड़िए वो बात है ना। तो नाइन व ग्यारहवीं के प्राप्तांक पर आधार पर दिए जा रहे हैं। अगर कोई विद्यार्थी कक्षा नौ व ग्यारहवीं में एक विषय में फेल है, पाँच नंबर से सिर्फ फेल रहना चाहिए। ये भी याद रखिएगा, अगर आपका एक विषय में आपका जैसे कि पाँच नंबर मात्र है और अगर आपका पाँच नंबर मैंने कितना बताया, तेरह, तेईस, तेईस मैंने बताया था, चलिए तेईस मान के चलता हूँ, तो आपका अठारह भी नहीं है, अठारह से भी कम है, मतलब कि आपका बारह है तो आप पक्का फेल हो गए, है ना। अठारह पाँच तेईस में आठ पाँच घटा दीजिएगा अठारह, मतलब सत्रह अठारह मैंने बताया था ना कि सत्रह अठारह है तो सेफ है। क्या कि इंटरनल में पूरा दस नंबर नहीं मिलता है, नौ आठ नंबर अगर मिला होगा तो सत्रह तक में भी आप पास हैं। लेकिन आपका जिसका चौदह तेरह है एक सब्जेक्ट में, वो पक्का गारंटी फेल है, ये याद रख लीजिए। मैं अभी फिर वो बोल दे रहा हूँ, फिर से एक बार कंक्लूजन में बता दूंगा, एक बार यहाँ पे पढ़ लेता हूँ। अगर कोई विद्यार्थी कक्षा नौ या ग्यारहवीं में एक विषय में फेल है तो पाँच अंक तक का ग्रेस मार्क दिया जाएगा, देखिए यहाँ लिखा हुआ है। उसके बाद चलिए हम पूरी बात को और आगे पढ़ते हैं। इसी प्रकार फर्स्ट एवं सेकंड डिवीजन में जो भी है उसके लिए भी ग्रेस मार्क दिया जाएगा। उदाहरण स्वरूप मैट्रिक में तीन सौ अंक प्राप्त करने पर प्रथम श्रेणी मिलता है, फर्स्ट डिवीजन मिलता है। अगर दो सौ पंचानवे से दो सौ निन्यानवे तक भी है तो आप फर्स्ट कर जाएंगे, कर दिए जाएंगे, है ना। ग्रेस मार्क्स के मिलने पर विद्यार्थी फर्स्ट डिवीजन घोषित हो जाएंगे। और आगे देखते हैं, यह प्रावधान अन्य डिवीजन पर भी लागू होगा। अगर आपका सेकंड डिवीजन आपको पता है कि अढ़ाई दो सौ पैंतालीस से मिलता है, बात के मैंने मैं बता रहा हूँ, तो अगर आपको दो सौ भी है तो आपको सेकेंड डिवीज़न मिल जाएगा, पाँच नंबर तक मिल जाएगा, है ना। तो वही चीज़ें लिखी हुई है। अन्य डिवीज़न पर भी लागू होगा। कक्षा नौवीं या ग्यारहवीं में पाँच विषय की परीक्षा होती है। चार विषय में पास करने वाले विद्यार्थी अगली कक्षा में प्रमोट होते थे, लेकिन मैट्रिक और इंटर में छः विषय की परीक्षा होती है। तो पाँच विषय में जो आपका औसत पाँच विषय में जो पास होते हैं उसी को मतलब सफल घोषित किया जाता है। ऐसे में कक्षा नौ और ग्यारहवीं की परीक्षा को पास करने वाले विषय विद्यार्थी जो चार विषय में ही पास थे उन्हें इस प्रावधान से काफ़ी लाभ होगा। जो चार विषय में भी पास हैं पास हो जाएंगे। पाँच या उससे अधिक कम अंक कम अंक से, देख लीजिए यहाँ सुन के, पाँच या उससे कम अंक से फेल होने वाले विद्यार्थी ही सिर्फ पास होंगे, बाकी सब फेल कर दिए जाएंगे यार। ये थोड़ी सी मैं आपको बता देना चाह रहा था। और छठे विषय में आपको सुनिए, जो आपको पूरा प्राप्तांक अंक रहेगा उसी का औसत मिलेगा छठे सब्जेक्ट में, है ना। जैसे औसत अंक अगर आपका सत्तर परसेंट आ रहा है जोड़ के तो आपको सत्तर नंबर दे दिया जाएगा छठे पेपर में, ठीक है, जो आपका परसेंटेज जोड़ के आएगा वो। इस माह जारी हो जाएगा रिजल्ट, यही माह में आपका बीस से पच्चीस जुलाई तक आपका रिजल्ट घोषित कर दिए जाने की बात कही जा रही है। अब चलिए कंक्लूजन वाली बात मैं बोला था समझा दूंगा, तो यहाँ सुन लीजिए मेरी बात को, ये वाला चार्ट से अच्छा समझिएगा, है ना। मैंने क्या बताया था कि थ्योरी में तेरह नंबर से जिसका है वो पास है, थ्योरी में मैं बात कर रहा हूँ, और टोटल जोड़िएगा तो तेईस। तो अगर थ्योरी का ही बात करते हैं तो थ्योरी में अगर आपको पता है कि अगर तेरह से अगर एक सब्जेक्ट में आठ नंबर भी अगर है तो पास है, एक सब्जेक्ट में होना चाहिए। अगर दो सब्जेक्ट में आठ नंबर है तो आप फेल हैं, दो सब्जेक्ट में अगर तेरह से भी कम है तो आप फेल हैं, दो सब्जेक्ट में अगर है तो आप पक्का फेल हैं। तैयारी कीजिए जो सब्जेक्ट का है, है ना, दोनों सब्जेक्ट का तैयारी करना शुरू कर दीजिए। जो मैं साफ हूँ साफ बता देना, अगर दो सब्जेक्ट में तेरह से कम रहेगा तो आपको तैयारी करना है। ये सिर्फ मैं थ्योरी का बात कर रहा हूँ, अगर टोटल जोड़ दीजिएगा इंटरनल आपको मार्क्स पता है तब मैं बात कर रहा हूँ, अगर इंटरनल का मार्क्स नहीं पता है आपको तो तेईस अंक मान के चलिए, तेईस या बाईस, बाईस में भी पास हो, चलिए बाईस मान लेता हूँ, तो बाईस से कम है तो आप सेफ नहीं हो थोड़ा, और बीस से जिसका ज़्यादा कम है, ढेर कम है, वो एकदम अनसेफ है, वो तैयारी करना शुरू ही कर दें तो उनके लिए बेहतर होगा, क्योंकि इंटरनल में अगर आठ नंबर मिलेगा तो इक्कीस नंबर में पास हो जाएंगे। क्या कि तेरह नंबर होना चाहिए तो तेरह आठ इक्कीस हुआ ना। देखिए तेरह नंबर अगर आपको थ्योरी में है तो आठ नंबर अगर आपको इंटरनल में मिला है तो इक्कीस में पास हो जाइएगा। यहाँ से सुनिए, तेरह नंबर आपको अगर मिला है थ्योरी में तो कितना नंबर में पास हो जाएगा, सुनिए यहाँ पे, अगर आपको इंटरनल में नौ नंबर है तो आप बाईस में पास हो जाएंगे, सुन रहे हैं। अगर आपको आठ अंक मिला है तो आप इक्कीस में ही पास हो जाएंगे, लेकिन आठ नौ से तो कम मिलता नहीं है। आप सुने होंगे इंटरनल में ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम आठ तो मिलता ही है। अगर आपको दस नंबर में छः नंबर भी दिया, आ, मतलब सात नंबर दिया होगा, आठ नंबर दिया होगा, तो अगर आपका इक्कीस जोड़ के बीस जोड़ के आ रहा है तो इंटरनल में अगर आठ दिया होगा तो आपको कितना दिया होगा थ्योरी में बारह, तो आप फेल हो जाओगे। समझ में आ रहा है? तो ये सारी चीज़ें मैं बता रहा था, थोड़ा ध्यान देने की बात है कि अगर आपको बीस नंबर जोड़ के आ रहा है तो आपको थ्योरी में आठ नंबर दिया होगा तो आपको थ्योरी उधर का पेपर में कितना हो जाएगा, बारह ही नंबर हो जाएगा। अगर इधर आठ दिया होगा तो आप फेल हो जाओगे, समझ रहे हैं। तो आपका ये याद रखना है कि बीस नंबर से जो सब्जेक्ट में कम है उसमें एक सब्जेक्ट में अगर है तो आप पास हैं, अगर दो सब्जेक्ट में टोटल जोड़ के मैं बोल रहा हूँ, थ्योरी और इंटरनल दोनों जोड़ के अगर बीस नंबर भी आपके हैं, मतलब कि मार्कशीट के किनारे, तो आप सेफ हैं, और अगर उससे भी कम है तो आप अनसेफ हैं। एक मैं उदाहरण देके थोड़ा समझा देता हूँ।
जैसे उदाहरण के तौर पर ये बच्चे का देख सकते हैं कि इंग्लिश में इनका 27 नंबर 23 से ऊपर पास है, हिंदी में 23 से पास है, पक्का गारंटी पास है, सोशल साइंस में 18 है और सोशोलॉजी में 18 है, ये थोड़ा सा लोचा हो गया इनके साथ। हिस्ट्री में 23 से प्लस मतलब पास है। अब देखिए दो सब्जेक्ट में है तो ये फेल होने का डर इनको पक्का है, ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि दो सब्जेक्ट में इनका 20 से भी कम है। मैंने बताया ना कि 21 22 भी अगर है तो डर कम है, लेकिन 20 से कम दो सब्जेक्ट में नहीं होना चाहिए। दो सब्जेक्ट में 20 से कम है, अगर एक सब्जेक्ट में रहता तो पास कर दिया जाता, दो सब्जेक्ट में तो इनको डर है, इनको फेल किया जा सकता है। अब इस बच्चे का देखिए, इस बच्चे का सभी सब्जेक्ट में 23 से ऊपर है, देख लीजिए सभी में 23 प्लस है, तो ये पक्का पास है, है ना, तो इसको चिंता करने की जरूरत नहीं है। जिसका सभी सब्जेक्ट में 23 से ऊपर है उनको कोई चिंता नहीं करना है। मैं एक और उदाहरण देता हूँ एक और बच्चे का, देखिए इसका तेईस प्लस है, इसमें इसमें भी तेईस प्लस है, इसमें भी तेईस प्लस है और इसमें भी तेईस प्लस है, एक में सिर्फ तेईस से कम था। अब कितना कम है, पाँच नंबर कम है तेईस से, तो ये पक्का सेफ है, बहुत ही इनका लक अच्छा है क्योंकि ये इनका तेईस से पाँच नंबर ही कम है, सर अठारह नंबर है तो मतलब पास हो जाएंगे। जिनका अठारह से भी कम है एक ही सब्जेक्ट में, ध्यान से सुनिएगा, एक ही सब्जेक्ट में पास तभी हो जाएगा जब पाँच अंक से कम है। अगर आपका दस नंबर अगर आपको टोटल दिया हुआ है तो आप फेल हो। एक सब्जेक्ट में भी अगर आपका दस है तो फेल ही है, क्योंकि कम से कम तो सत्रह अठारह तो होना ही चाहिए एक सब्जेक्ट में, तभी आप पास हो गए। तो ये देखिए फेल थे लेकिन पास हो जाएंगे क्योंकि एक ही सब्जेक्ट में फेल है, तो ये पास हो जाएंगे। अब आपको क्लियर हो गया होगा, मैंने बहुत ही उदाहरण दिया। एक सब्जेक्ट में भी अगर पाँच अंक से कम अगर आपका थ्योरी में है, मतलब देखिए इनका क्यों फेल हो गया, क्योंकि थ्योरी में इनको तेरह नहीं मिला होगा, समझ रहे हैं क्यों नहीं मिला होगा, सुनिए। अगर इनको इंटरनल में अगर नौ मिला होगा, इस सब्जेक्ट में मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ, नौ नंबर मिला होगा तो नौ ही नंबर ना मिला होगा इनको, ध्यान से सुनिए, ध्यान से आप थ्योरी में अगर नौ नंबर दे दिया होगा इंटरनल में, आठ नंबर भी मैं मान के चलता हूँ, आपको कन्फ्यूजन, आठ नंबर अगर इंटरनल में दिया होगा दस नंबर में, तो चालीस नंबर में ये कितने लाओगे, तो घटा दीजिए आठ, आठ घटाने पर कितना आ रहा है दस, तो दस नंबर लाएंगे थ्योरी में तो फेल हो जाएंगे ना, क्योंकि थ्योरी में तेरह नंबर लाना था। आप समझ भी रहे होंगे जिनको समझ में आ रहा होगा तो, तो ये तीन पाँच नंबर से देखिए तीन नंबर और लाते तो पास हो जाते, तो पाँच नंबर तक अगर कम रहेगा तो पास कर दिया जा रहा है, तो इनका तीन ही नंबर कम है तो इनको पास कर दिया जाएगा क्योंकि पाँच नंबर तक को पास किया जा रहा है। तो एक सब्जेक्ट में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिनका दो तीन सब्जेक्ट में उनको दिक्कत है तो मैंने आज के वीडियो में सारी चीज़ें कवर कर दी। एक सब्जेक्ट में भी अगर पाँच से ज़्यादा का अंतर रहेगा तो आप फेल हो, ठीक है। और जिन जिनको ग्रेस पॉइंट मिलेगा मैंने बता दिया, पाँच अंक तक अगर कम है कोई डिवीजन में तो आपको ग्रेस पॉइंट मिलकर डिवीजन बढ़ा दिया जाएगा, सेकंड से फर्स्ट, फर्स्ट से थर्ड से सेकंड कर दिया जाएगा, है ना। तो कोई भी तरह का डाउट है कमेंट कीजिए, और मेरा इंस्टाग्राम आईडी दिख रहा होगा, इंस्टाग्राम आईडी में भी आप फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी में जिनको दिक्कत है बात कर लीजिए, इंस्टाग्राम आईडी में दिख रहा है वहाँ से आप हमसे बात भी कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।